Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I am Sandy Green. I am a photographer and a graphics designer. आज मैं अपने खुद के बनाए हुए लोगों को एक T-shirt के ऊपर प्लेस करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये मेरा बनाया हुआ लोगो है जो मैंने Illustrator के अंदर में बनाया है। इसे मैं सेव करूंगा। फाइल में जाना है, सेव अ कॉपी में क्लिक करना है और इसे मैं डेस्कटॉप पे ही सेव कर लेता हूँ। इसका नाम रख लेता हूँ लोगो और इसे सेव कर लेता हूँ। अब क्या करना होगा हमें, अब हम इसे मिनिमाइज कर देते हैं। अब हमें आ जाना है अपने Photoshop के अंदर। इस जगह पे हम लोग अपना जो T-shirt है जिस पे हम लोग लोगो को प्लेस करेंगे उसे इंसर्ट कर लेना है। इंसर्ट करने के बाद हमें इस जगह पे लोगो को प्लेस करना है। हमें जाना है फाइल में, यहाँ पे प्लेस एम्बेडेड में क्लिक करना है। अब हमें ढूंढना है लोगो हमारा कहाँ है। ये हमारा है लोगो, इसे क्लिक करेंगे और यहाँ प्लेस करेंगे और हमारे सामने कुछ ऐसा डायलॉग बॉक्स नज़र आएगा। तो हमें देखना है कि यहाँ पर पेज में सेलेक्टेड है और उसके बाद यहाँ ओके कर देंगे। अब हम इसका स्केल को थोड़ा छोटा कर लेते हैं, इतना, और हमें इसे सेंटर पे कहीं पे एडजस्ट कर देना है। ये अब कर देंगे हम ओके। इतना हो जाने के बाद हमें करना क्या होगा, ये जो हमारा लेयर है T-shirt का उसका हमें कॉपी बनाएंगे। तो कॉपी बनाने के लिए हम इसे पकड़ के ड्रैग करके हम इस जगह पे छोड़ देंगे तो हमारा कॉपी बन जाएगा, या फिर हमें कीबोर्ड पर कंट्रोल जे प्रेस करना होगा ऐसे, तो हमारा कॉपी बन जाएगा। अब हम लोगो वाले लेयर को हाइड करेंगे। उसके बाद क्या करना होगा, इस कॉपी वाले लेयर को हम लोग सेलेक्ट करने के बाद हमें चले जाना फिल्टर में। फिल्टर में आने के बाद हमें चले जाना ब्लर में। उसके बाद आना है गॉसियन ब्लर में और यहाँ वैल्यू देनी है टू और कर देना है ओके। अब क्या करेंगे, इसे सेव करेंगे। फाइल में जाएंगे, सेव एज करेंगे। इसे मैं डेस्कटॉप में सेव कर देता हूँ। इसका नाम रख देता हूँ T-shirt और कर देता हूँ सेव और कर देता हूँ ओके। अब हमें इस लेयर की कोई ज़रूरत नहीं, इसे मुझे डिलीट करना है तो इसे पकड़ के हम लोग यहाँ खींच करके यहाँ छोड़ देंगे। अब मैं लोगो का लेयर ऑन कर लेता हूँ और लोगो का लेयर सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब हमें जाना है फिल्टर में, डिस्टॉर्ट में और डिस्प्लेस में और यहाँ वैल्यू देनी है फोर और कर देना है ओके। इसके बाद हमें क्या करना है, हमें डिस्प्लेस करने के लिए फाइल खुलेगा, इसमें हमें सेलेक्ट करना है उस वाले फाइल को जो हमने थोड़ी देर पहले सेव किया था। तो मैंने ये डेस्कटॉप के अंदर T-shirt नाम से सेव किया था। अब हम कर देंगे ओपन। इसके बाद क्या करना है हमें, हमें ब्लेंड करने के लिए हमें लोगो वाले लेयर पर डबल क्लिक करना है। ये हमारा लेयर स्टाइल खुल गया। अब हम क्या करेंगे, पहले जो ये ब्लेंडिंग मोड है इसे मल्टीप्लाई करेंगे। उसके बाद यहाँ से ओपेसिटी है इसे हम थोड़ी सी कम कर लेते हैं, इतना ठीक है, 90 कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ चेक करता हूँ ये नीचे वाले अंडरलाइंग लेयर पे, इस पे अल्ट प्रेस करके हम लोग क्लिक करेंगे तो ये ब्रेक हो जाएगा। अब उसे हम ड्रैग करके एडजस्ट करेंगे कहाँ तक सही है, देख लेते हैं। हम्म, ये तो ये यहीं तक सही है, तो हम इसे कर देते हैं ओके। अब हम देखते हैं अपना लोगो ठीक से प्लेस हो गया है कि नहीं। तो ये अच्छे से प्लेस हो चुका है। ये जो कर्व है यहाँ पे T-shirt का, ये हल्का सा कर्व बना रहा है। I hope आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट दोस्तों।